बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
बच्चों।
तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी पहले सब्सक्राइब करो और फिर हम आज की कहानी शुरू करेंगे। अगर तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मैं तुम्हारे लिए और नैतिक कहानियाँ कैसे बना सकती हूँ, इसलिए अभी कर दो। क्लिक क्लिक क्लिक। अच्छा चलो आज की कहानी शुरू। यह कहानी एक गांव के पास एक जंगल की ओर जाती है, जहां जीवों का संगठन हो रहा था।
शुरू करते
जंगल का बस एक ही नियम था, शक्ति ही सब कुछ है। हाथी जंगल के राजा था और उसकी भाषा सबके लिए कड़ी थी। उसकी आवाज़ सबके सामने हमेशा महत्वपूर्ण थी। एक दिन जंगल में एक छोटा सा चूहा आया। चूहा बहुत ही सधैं और आत्मविश्वासी था और वह चाहता था कि उसकी भी जगह जंगल में होनी चाहिए। वह हाथी के पास गया और कहने लगा, हे हाथी, मुझे तुमसे कुछ कहना है और मैं चाहता हूं कि तुम मुझे सुनो। हाथी ने तब उसके ऊपर एक नज़र डाली और कहा, तू चूहा है और मैं हाथी हूं, तू मेरे सामने क्यों आया? चूहा ने कहा, मुझे लगता है कि तुम मेरे बगीचे में बड़ी समस्या डाल रहे हो और मैं चाहता हूं कि तुम उसे बंद करो। हाथी हंसी में बोला, तू चूहा है और तू मुझसे बगीचे की देखभाल करने की सलाह दे रहा है, तुझे किस बारे में पता है? चूहा ने कहा, मैं छोटा हूं लेकिन मैं बड़ा सोचता हूं। मेरे पास आपके बगीचे के बारे में कुछ अच्छे सुझाव हैं। हाथी थोड़ी देर सोचने के बाद चूहा की सलाह स्वीकार कर ली। वह सोचा, यह छोटे से चूहे के सुझाव का क्या नुकसान हो सकता है। चूहा ने उसे कुछ सुझाव दिए, जैसे कि बगीचे के किनारे एक और उच्च सींच स्थापित करने की ज़रूरत है ताकि पानी सही तरीके से बिछाया जा सके। हाथी ने उसकी सलाह को मान लिया और उसने बगीचे के किनारे और भी कई छोटे से उपयोगी सुझाव अपनाए। बगीचे का प्रबंधन अब कहीं अच्छा हो गया था। दिन बीत गया और चूहा और हाथी एक साथ काम करने लगे। हाथी ने देखा कि चूहा छोटा था, लेकिन उसकी सोच और योगदान बड़े थे। वह समझ गया कि साइज नहीं बल्कि सोच की महत्वपूर्ण बात है। एक दिन एक बड़ा समस्या आई। एक बड़ा से बड़ा शेर गांव के पास आ गया और लोगों को डरा रहा था। हाथी अकेले में क्या कर सकता था? तब चूहा ने उसे सलाह दी कि वे मिलकर एक योजना बनाएं। वे मिलकर एक योजना बनाई और उसे क्रियान्वित किया। शेर को धीरे धीरे जंगल के बाहर बहकर उसका ध्यान खींच लिया। जब वह जंगल के बाहर पहुंचा, हाथी और चूहा ने उसके साथ मिलकर उसे भगवाने के पास भेज दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सोच और साझेदारी कभी-कभी साइज और शक्ति से अधिक महत्वपूर्ण हो सकते हैं।
हाथी और चूहा की तरह हमें भी अपने सामर्थ्य को पहचानना और सहयोग करना चाहिए ताकि हम साथ में मुश्किलों का सामना कर सकें। इस कहानी से हमें यह भी सीखने को मिलता है कि हमें गर्व से अपने साथी को सुनने और मानने का मौका देना चाहिए, चाहे वे छोटे हों या बड़े। अगर हम साथ काम करते हैं तो हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही समृद्धि की ओर बढ़ सकते हैं। छालो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।